Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, जैसा कि आप देख रहे हैं Dell की पावर सप्लाई है, ये repair होने के लिए आया हुआ है, कस्टमर का है। तो इसको हम repair करेंगे। तो इसमें एक्चुअली में फॉल्ट जो है, उसमें फॉल्ट है कि ये ऑन ऑफ ऑन ऑफ हो रहा है और ये बोर्ड का फ़ैन तो चल रहा है, बस इसका फ़ैन नहीं चल रहा है। लेकिन अगर इसको यहाँ से निकाल के अलग चेक करेंगे तो इसका फ़ैन मूव कर रहा है, तो कुछ अलग ही प्रॉब्लम है। तो बहुत अच्छा वीडियो है, तो आप बिना स्किप किए हुए देखिए। अगर आपके पास ऐसी प्रॉब्लम आएगी तो आप ज़रूर repair कर पाएंगे। अगर नहीं repair कर पाते तो मैंने नंबर दिया हुआ है, आप हमें व्हाट्सअप करिए, मैं एड्रेस वगैरह सारा डिटेल दे दूंगा, आप आप कोरियर कर सकते हैं। और अगर आपको नई पावर सप्लाई चाहिए या रिफर्बिश चाहिए तो हमारे पास अवेलेबल है, तो आप बताइए, हम आपको price देंगे बढ़िया। और कहीं भी डिलीवरी है ऑल इंडिया में। तो चलिए इसको आपको चेक करा देता हूँ। और अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं, अभी पहली बार आप चैनल पर आए हैं, तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि बहुत सारी वीडियोस आपके लिए हमारे चैनल पर मिल जाएंगी और हम लाते रहते हैं पैनल से रिलेटेड, पैनल रिपेयरिंग रिपेयरिंग की, और पावर सप्लाई की हो गई और लैपटॉप्स की हो गई, तो ये सारी वीडियोस चैनल पर मिलेंगी और आती रहती हैं। तो अभी चलिए इसको मैं चेक करवाता हूँ आपको। तो देखिए यहाँ पर पावर लगा दिया मैंने। अब अगर हम इसको निकालते हैं, यहाँ पर पाँच वोल्ट आ रहा है तभी ये ऑन हो रहा है। और एक ग्रीन ब्लैक, जैसा कि आपको मैं हमेशा बताता हूँ, इसको शॉर्ट करेंगे पी एस ऑन, तो ये देखिए फ़ैन मूव होने लगा। ये देखिए ये फ़ैन मूव हो रहा था। अब और अगर आप बोर्ड में लगा देते हैं तो ये फ़ैन नहीं चलता है, इसका fan on off on off होता है, ये प्रॉब्लम है। अब इसको ऑन करके दिखाता हूँ मैं, डिस्प्ले नहीं आएगा। ये देखिए ऑन हुआ, अभी on on off on off, और ये वाला फ़ैन नहीं मूव कर रहा, तो ये खुला हुआ है, मैं दिखा देता हूँ ऐसे। ये देखिए ये फ़ैन नहीं मूव कर रहा है और वो वाला फ़ैन चल रहा है। तो ये प्रॉब्लम है इस पावर सप्लाई में, एक तो ये ऑन ऑफ ऑन ऑफ हो रहा है और ना तो ये फ़ैन मूव कर रहा है जब हम लोड दे रहे हैं इस पर। तो इसको चलिए ओपन करके एक बार चेक करते हैं कि इसमें एग्जैक्ट प्रॉब्लम कहाँ पर है। तो इसमें देखिए फिजिकली तो कुछ हमें दिख नहीं रहा है, और जैसा कि मैं टी एन वाई आई सी भी बताता हूँ तो इस कंडीशन में नहीं ख़राब है, नहीं तो ये परमानेंट नहीं चलता। और मैंने इसको आप अगर चाहें तो बचा के टच करके देख सकते हैं, तो ओवर हीट नहीं होना चाहिए, बाकी और दिक्कत नहीं होगी I think. तो ये तो चेक करने के बाद श्योर हो पाएगा। तो अभी इसको निकाल के हम चेक करते हैं, पूरा पीसीबी बाहर निकाल के पावर सप्लाई का, फिर कंफर्म हो पाएगा कि यही प्रॉब्लम है कि और भी कुछ प्रॉब्लम है इनमें।
तो इसको हटा देते हैं और इसको ओपन करके फिर चेक करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, अभी जैसा कि आपको बताया फिजिकल तो कुछ दिख नहीं रहा है, बट इस कंडीशन में क्या है कि कोई कंपोनेंट लोड नहीं ले रहा है, तो इस वजह से प्रॉब्लम आ रही है। तो अब मैंने पूरा बैक साइड से चेक कर लिया है तो कहीं हमें फॉल्ट मिला नहीं। तो अब वन बाय वन एक करके निकालेंगे तो ये आपको करते करते ही आइडिया लगेगा कि क्या ख़राब हो सकता है। तब इसमें मुझे लग रहा है कि एक फ़िल्टर ख़राब हो सकता है, क्योंकि फ़िल्टर कैपेसिटर क्या होता है, कई बार वीक हो जाता है, वो नीचे से भी होता है, कई बार ख़राब होता है। तो ये हम निकाल के चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये फ़िल्टर कैपेसिटर क्या कंडीशन है नीचे से, ये देखिए, ये अगर आपको दिख रहा होगा क्लियर। तो अभी एक लेग निकला है और दूसरा बिल्कुल निकला ही नहीं, वहीं पे रह गया, क्योंकि ये अंदर से पूरा ख़राब हो चुका है। तो अभी दूसरा भी निकाल लेते हैं इसका लेग, ये इसी में रह गया है, पीसीबी में ही। तो अब हम इसकी जगह पे नया फ़िल्टर लगाकर चेक करेंगे। तो फॉल्ट तो छोटा सा ही है, बट ये हमें ऊपर से देखिए बिल्कुल सही दिख रहा है कैपेसिटर, देखिए कहीं फूला नहीं हुआ है, बट बैक साइड से देखेंगे तो एक लेग बिल्कुल ख़त्म थी, ज़रा सा टच रहा होगा ये, इस वजह से बिना लोड के फैन चल रहा था। जब लोड दे रहे थे तो बिल्कुल लोड नहीं ले रहा था। तो अब हम दूसरा लगाएंगे, उसके बाद चेक करेंगे। तो हमारे पास ये नया कैपेसिटर है, देखिए, तो इसको हम इसकी जगह पे लगाएंगे, फिर उसके बाद चेक करते हैं कि ये हमारा सॉल्व होती है प्रॉब्लम या नहीं होती है। वैसे I think ये सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि और इसमें प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। आपको पता ही होगा पॉजिटिव निगेटिव का ध्यान रखना है, क्योंकि इनपुट में लगा है। अगर पॉजिटिव निगेटिव गलत लगाएंगे तो फिर आपको पता ही है क्या होने वाला है। तो आप का बर्न हो जाएगा, एक तो ब्लास्ट हो जाएगा तुरंत कैपेसिटर। तो वो सारी चीज़ें आपको ध्यान रखकर कंपोनेंट बिल्कुल सही लगाना है और कोशिश करें कि अच्छी क्वालिटी का कैपेसिटर वगैरह लगाएं, जिससे ये प्रॉब्लम ना आए जो अभी आपने देखा है। ये क्वालिटी खरा सही नहीं थी कंपोनेंट्स की, इसलिए आई है, और नहीं तो इतनी जल्दी ये ख़राब नहीं होता। पहले का चेंज करा हुआ है किसी ने, तो मैंने चेंज कर दिया है। अब इसको पैक करेंगे, पैक करके फिर दोबारा से एक बार चेक करेंगे कि ये प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो गई है या नहीं हुई है अभी।
तो यहाँ पर मैंने लगा लिया है पूरा पीसीबी। अब इसको बोर्ड में लगा के फिर चेक करेंगे। तो आपने देखा होगा कितनी छोटी सी प्रॉब्लम थी और मेरे मैक्सिमम वीडियो में आप सीधा फॉल्ट ही आ, मैं सीधा फॉल्ट ही आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या फॉल्ट हो सकता है। तो आपको ज़्यादा मैं घुमाता नहीं हूँ कि ये ट्रेस करना है, ये ट्रेस करना है। तो आपने देखा होगा आईसी चेंज करनी है, बहुत सारी वीडियो और आप देखेंगे क्या क्या फॉल्ट होता है। मैक्सिमम यही फॉल्ट आते हैं। आपको ज़्यादा इसमें पूरा एक तरफ से डाई और ट्रैक पकड़ के जाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ एक्सपीरियंस से भी होता है। अभी नीचे से ख़राब है, इसमें अगर आप चेक करेंगे तो इसमें आपको क्या फॉल्ट मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा। आप चेक करेंगे, जब तक लोड नहीं देंगे सारी वोल्टेज आपको ओके मिलेंगी। तो आप ट्रैक से या वोल्टेज से ढूंढते रहेंगे। हाँ, जब लोड देंगे तो वोल्टेज ड्रॉप होगी, लेकिन आउटपुट में होगी, आपको पता नहीं चलेगा कि कहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप हो रही है, क्योंकि ये नीचे से लीकी था। तो इसलिए क्या क्या फॉल्ट है वो सारी वीडियोज़ में मिलेगी हमारी आपके। तो सीधा आपके प्रॉब्लम में इस टाइप की आती है आपके सिस्टम में प्रॉब्लम पावर सप्लाई में, तो आप ये चीज़ें चेंज करके देख सकते हैं। तो चलिए इसको मैंने लगा दिया है, तो एक बार करके desktop को ऑन करके देख लेते हैं डिस्प्ले। तो पावर लगाते हैं, पावर लगा के फिर एक बार ऑन करते हैं इसको, सिस्टम को। तो देखिए ऑन हो गया और मैंने लगाया नहीं, वैसे डिस्प्ले मैं आपको दिखाता हूँ, अब यहीं से पता चल जाएगा आपको। ये देखिए, ये आपका डिस्प्ले आ गया। अब इसको अगर चाहेंगे तो हम बूट करा के भी देख सकते हैं पूरा। मैंने इसलिए हार्ड ड्राइव लगा रखी है कि अगर बूट होके प्रॉपर पूरा डिस्प्ले हमें दिखे, ये बूट हो रहा है या नहीं हो रहा है सप्लाई से। तो प्रॉपर लोड दिया हुआ है हमने, तो अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए डिस्प्ले आ गया है पूरा प्रॉपर। तो इसमें आपने देखा होगा कि कैपेसिटर ही एक ख़राब था, मेन फिल्टर कैपेसिटर। और अगर आपको इस मैं फ़ैन भी चला के दिखा देता हूँ, इसका जो फ़ैन नहीं चल रहा था। तो चलिए एक बार आपको दिखाता हूँ ये दोनों फ़ैन ऑन करके, तो आपको क्लियर हो जाएगा कि पहले फ़ैन दोनों एक साथ नहीं चल रहे थे। तो अब देखिए ये भी फ़ैन मूव कर रहा है, ये भी मूव कर रहा है और डिस्प्ले भी आ गया। तो ये प्रॉब्लम थी इसमें। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो कुछ इसी टाइप की वीडियो लेके मिलते हैं फिर नेक्स्ट पावर सप्लाई के साथ। ये पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।